सर प्रथमतों में जिन महान्वी बूती के लिए ये प्रोग्राम रखा गया है उनको सादर सुमन अर्वित करती हूँ और मैं अपने आपको भागिशाली महसूस करती हूँ कि मैं उनकी परिवार की सदस्य हूँ और समय समय पर मुझे उनका आशिरवाद और प्रोस्ताहन दोनों प्राप्त हुए और वो जो महान्वी बूती है वो पारिवारिक जिम्मेदार्या निभाते हुए एक संत थे और संत भी ऐसे के जिनका व्यठ्यान करना जो है सूर्य को दीपक दिखाने के बराबर है तो मैं उनको कुछ कहने के बजाए सादर सुमन अध्वित करना चाहूंगी और मेरी तरह से उनको श्रद्धान जीए आज हिंदी दिवत है तो हिंदी बास्तर में क्या है क्या वो शब्द है या भाषा है या इससे हटकर भी इसके कुछ बाइने है हमारी जिंदगी में मैं उनको आपके सामने रखना चाहूंगी मेरी कुछ पंक्तिया है अपने पन का नाम है हिंदी अपने पन की पहचान है हिंदी अपनों में जीने का नाम है हिंदी सच कहो तो हस्ते दिल का अर्मान है हिंदी कहीं विदेश में सुन जाए तो धड़कन सी आ जाए वो नाम है हिंदी कहीं गोरों में कोई अपना सा दिख जाए होटों पे मुस्कान आ जाए वो नाम है हिंदी किसी की दिखते ही चेहरे पर हसी खिल जाए वो नाम है हिंदी सच कहूं तो हम हिंदुस तालियों की जान है हिंदी जान है हिंदी जान है हिंदी पिता जब उम्र से ठकने लगे कभी जुक कर कभी रुक रुक कर चलने लगे अफसर बेटा पाउं दबाए वो एहसात है हिंदी क्योंकि शायद हम हिंदियों में ही वो बात होती है विदेशों में मैंने कभी सुना नहीं है ऐसा होते हुए तो मैं कहना चाहूंगी पिता जब उम्र से ठकने लगे कभी जुक कर कभी रुक रुक कर चलने लगे अफसर बेटा पाउं दबाए वो जजबात है हिंदी या कहो कि माता पिता की सच्ची होती आस है हिंदी या कहो माता पिता की सच्ची होती आस है हिंदी मा की गोध में ममता की प्यास है हिंदी क्योंकि जो मा की गोध हम लोगों में हिंदुस्तानियों में मिलती है शायद विद्रिशों में कम ही मिलती है वो मा की गोध मा की गोध में ममता की प्यास है हिंदी बुजुर्ग के मुहों में गंगा जल का एहसास है हिंदी यह भी एक बहुत बड़ा रूप है हमारी हिंदी भाशा का फिल्मों में प्रेम गीतों का इसपंदन है लिद्धी, कभी सीमा पर शहीद के लिए देश का रूदन है लिद्धी, जब तक एहसासों की ये आकरती दिल में रहेगी हिन्दी जिंदा है हमें, हमेशा जिंदा रहेगी। कर दो कर दो